चक्कर में आपके भविष्य के साथ खेल रहे हैं। आप उनको पहचाने, जो कोचिंग संस्थान आपके भर्ती की लड़ाई में आगे नहीं आ सकता वो आपका हित क्या सोचेगा, आप यही सोच सकते हैं। आज हम सब धरने के सातवें दिन, हमारा स्वार्थ आपसे इतना है कि आप भर्ती, आप सब संगठित होंगे, भर्ती आएगी तो हम भी भर्ती में आवेदन करेंगे। मेरा बस इतना सा स्वार्थ है कि भर्ती आए और मुझे भी एक एक सीट मिले। लेकिन आप सब लेकिन आप सब सोच रहे हैं कि कुछ कोचिंग संस्थान, कुछ लोग पेपर के माध्यम से आपको बता देते हैं कि भर्ती आने वाली है, लेकिन असल जिंदगी में आपको बताएं, असली वास्तविकता यही है कि विभाग द्वारा ना कमेटी जो गठित की गई थी, ना उस कमेटी का पता है, ना विभाग बोल रहा है। बस केवल एक ही चर्चित मुद्दा चल रहा है, उनहत्तर हजार। उनहत्तर हजार में प्रदेश सरकार की थूथू हो रही है। वो आगामी बाईस हजार सीट को जोड़ करके योग्यता और आरक्षण का निपटारा करने वाला है। मैं बार बार चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूँ कि उनहत्तर हजार चर्चित मुद्दा है। हर विपक्ष पार्टी और भाजपा भी इस पे काम कर रही है और जल्द ही इसका निपटारा करके आगामी चुनाव लड़ेगी और हम सब की स्थितियां ये हो जाएगी, हम सब ना किसी को बताने लायक होंगे, ना विरोध करने लायक होंगे, क्योंकि बहुत चंद दिनों में आचार संहिता लगने वाली है और इसका कारण आप होंगे। क्यों होंगे कि जब संघर्ष करने का समय था तब आप अपने घरों में रजाइयों में ओढ़ करके केवल लाइव वीडियो फोटो देखते थे। आपको ये लगता था कि मेरे साथी लड़ रहे हैं, हमें क्या जरूरत है। लखनऊ के साथियों की मानसिकता ये है कि धरना क्या होता है, प्रदेश सरकार से क्या लड़ेंगे, हम तो घर वाले भेजे हैं पढ़ने के लिए। भाई हम भी किसी घर वालों ने हमें भेजा है, हमारे जितने साथी हैं सबको घर वाले भेजा है। यहाँ पर हम सब लड़ाई इसलिए लड़ रहे हैं क्योंकि हमको पता है जमीनी हकीकत कि हकीकत ये है कि न विभाग से अभी कोई रणनीति बनी है, न प्रदेश सरकार इस पर कोई टिप्पणी कर रही है। कुछ लोग ऐसे हैं, कोचिंग संस्थान अपनी कोचिंग चमकाने के लिए एक अप्रैल को नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं, कुछ लोग पेपर में निकलवा दे रहे हैं कि बैच फुल हो जाए। तो आपको बता दें कि सभी अपने स्वार्थ के लिए पढ़े हैं, लेकिन आपका भाई आपके स्वार्थ को नहीं, आपको आगाह करने आया है कि अगर आप सब आचार संहिता से पहले भर्ती का विज्ञापन नहीं निकालवाएंगे तो इसका खामियाजा आपको जिंदगी भर भुगतना पड़ेगा। और आगामी जितने बैच, इक्कीस बैच, बाईस बैच, तेईस बैच बनने वाले हैं, ये आपसे एकेडमिक में ज़्यादा होंगे और आपसे संख्याओं में ज़्यादा होंगे। कंपटीशन का एक बड़ा क्षेत्र होगा। अगर आप देख सकते हैं तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में देखिए चालीस पैंतालीस पे नियुक्ति पत्र बटा हुआ था, जो साठ पैंसठ नंबर पा गया उसका सिलेक्शन हो गया, तब भी तब भी उसमें छब्बीस हज़ार से ज़्यादा सीटें रिक्त रह गई थी। इस तरह का जो है कंपटीशन था। फिर उनहत्तर हज़ार में देखिए उनहत्तर हज़ार में आपने देखा होगा कि साठ पैंसठ पे नौकरी पा गए लोग। आज आप देख रहे हैं कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ चालीस पैंतालीस पे नौकरी पा रहे हैं और आगामी एक वर्ष के बाद साठ पैंसठ पे कटाप जाता है। और आगामी आप सोच रहे हैं कि भर्ती का जो घटाव होगा तो वो भी सत्तर पचहत्तर होगा। लेकिन आप सबसे निवेदन है, अगर हम सब इसी तरीके से दिन प्रतिदिन लेट करते जाएंगे, भर्ती नहीं आती आई आगामी तीन वर्षों में ऐसा हो जाएगा एक बड़ी फौज खड़ी रहेगी और तीन वर्षों के बाद किसके साथ क्या हो रहा है वो आप समझ सकते हैं। दिन पर दिन समय और उम्र बढ़ती जा रही है और हम सब बेरोजगारी का दंश झेल रहे हैं। सबकी स्थितियां एक जैसी नहीं हो सकती हैं। सब आज सबके साथ आप अपने दिल में झांक के देखिए कि आपके ऊपर क्या बीत रहा है। आप रोज टाइम से कोचिंग पढ़ते होंगे, टाइम से लाइव वीडियो देख रहे होंगे, अच्छे अच्छे नोट्स ले रहे होंगे, लेकिन किस लिए ले रहे हैं? सोच रहे हैं भर्ती आ रही है। अरे भाई, भर्ती तभी आएगी जब हम प्रदेश सरकार पर दबाव बनाएंगे और प्रदेश सरकार इतना जल्दी भर्ती नहीं देने वाली है। इसलिए मैं आप सबसे बार बार निवेदन कर रहा हूँ, अगर भर्ती चाहिए तो कल ये इको गार्डन की धरती एकदम बड़ी संख्या में यहाँ पर जमा होनी चाहिए और प्रदेश सरकार को बताओ कि अगर आप इक्कीस लाख लोगों को अगर भर्ती नहीं देंगे तो इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा, भुगतना पड़ेगा। और इस समय चुनाव का समय है और सभी लोग, सभी संगठन इस समय आप पर देख रहे होंगे प्रदेश सरकार से लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं? कि उनको पता है कि सरकार अगर जो भी मांग होगी वो चुनाव टाइम में पूरी कर देगी और आगामी अगर चुनाव जीत गई तो कदापि नहीं हमारी मांग पूरी होगी। जितने भी जितने भी मांग आश्वासन पूरे होते हैं सब चुनाव टाइम में ही पूरे होते हैं। और इस टाइम अगर हम आप संघर्ष नहीं करें और भर्ती का विज्ञापन नहीं निकलवा पाए तो इसका खामियाजा आपको बता दे रहे हैं, हम सबको भुगतना है और भुगतना पड़ेगा। इसका कारण हम आप ही होंगे, क्योंकि हम आप अपने कमरे में रजाई में ओढ़ करके संघर्ष कर रहे हैं और हम सब यहाँ पर खुले मैदान में प्रदेश सरकार से लाठियाँ, गालियाँ, मुकदमा और रोड पर सो रहे हैं। इसका कारण आप सब हैं। अगर आज आप सब इक्कीस लाख हैं और इक्कीस लाख में इक्कीस सौ लोग अगर इको गार्डन में आकर के दो दिन संघर्ष कर दें तो प्रदेश सरकार तक बात पहुंचने में समय नहीं लगेगा। जो संघर्ष हमें दो दिन में जीतना चाहिए वही आप सबकी वजह से बीस दिन में हमको जीतने के लिए उम्मीदें दिख रही हैं। लेकिन आप सबको हर साथी आगाह करता रहता है, लेकिन आप सब चीज़ें नहीं सुन रहे हैं। सब तमाम कोचिंग संस्थानों में गया, वहाँ पर वहाँ के व्यक्तिगत टीचरों ने आपसे बोला कि आप सब धरने में जाइए। वहाँ के अध्यापक आपको खुल के बोलते हैं कि अगर आप नहीं लड़ेंगे तो भर्ती नहीं आएगी, लेकिन आप सब तब भी अपनी कोचिंग संस्थानों से निकल करके धरने में नहीं आते। ज़्यादा नाराज़गी तो हमारे लखनऊ के साथियों से है जो बगल के ज़िले को होकर के मेट्रो से दस रुपये बीस रुपये दे करके धरने में नहीं आ सकते। इको गार्डन आलमबाग के ठीक बगल है। आप सब जब चाहें कहीं से भी मेट्रो पकड़ेंगे, सीधा आएंगे। कपूरथला का एक हब है, आलमबाग एक जो है बेसिक का हब है। यहाँ से अगर हम कह रहे हैं आलमबाग की एक कोचिंग का एक बैच छूट कर धरने में बैठ जाए तो प्रदेश सरकार पाँच दिन में मजबूर हो जाए। लेकिन नहीं, सबको ये लगता है कि कोचिंग करेंगे, पढ़ेंगे तभी सीट मिलेगी। अध्यापक, कुछ अध्यापक ऐसे होते ही हैं, वो कहते हैं धरना देकर क्या करोगे, अगर नहीं पढ़ोगे तो भर्ती आएगी तो आपका कोई मतलब नहीं रहेगा। अरे भैया, पढ़ाई और लड़ाई, अगर बेसिक में अध्यापक बनना है तो ज़रूरी है। हम सब बैठे हैं, किताब लेकर आए हैं, समय मिलता है तो पढ़ते हैं, नहीं तो संघर्ष में जुटे हैं। अगर आप तीन साल में नहीं पढ़ पाए तो आपका तीन दिन में खाक पड़ेंगे। आज आगामी कुछ चंद दिन बचे हुए हैं, आप इस समय पढ़ाई कर रहे हैं। जब आप तीन साल से नहीं पढ़े, आप तीन दिन में क्या पढ़ेंगे? मैं निवेदन करना चाह रहा हूं कि चौदह दिसंबर को हमारी संख्या इतनी होनी चाहिए कि प्रदेश सरकार मजबूर हो जाए, नहीं हम सबका दिल टूट जाएगा, क्योंकि हम सब आपके ही भरोसे यहाँ धरने पे बैठे हैं। हमारे सभी साथी स्थितियां परिस्थितियां किस तरीके से आकर के यहाँ बैठे हैं कि कुछ कहना नहीं चाहिए। हमारे साथ ज्ञानेंद्र जी जुटे हुए महाराजगंज से, राम याज्ञिक जी हैं, अफसर जी हैं सुल्तानपुर से, बिट्टू जी हैं इलाहाबाद से आए हुए हैं, मेरे तमाम साथी नमन जी कन्नौज से आए हैं। तो दुख होता है कि हम सब इतने दूर दूर से आकर के इलाहाबाद इलाहाबाद अन्य जिलों से, जालौन से, सुल्तानपुर से, हर जिले से आकर के लखनऊ की सड़कों पर टहल कर भटक रहे हैं, मांग के लिए लड़ रहे हैं, और आप सब लखनऊ की धरती से होकर, बगल के क्षेत्र से होकर धरने में नहीं आते हैं। क्यों नहीं आते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपसे बता रहा हूं, अगर आप कुछ चंद दिनों में, कुछ दिनों के अंदर सरकार से लड़ाई लड़ने में सक्षम रहे तो इसका जिंदगी भर खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अगर थोड़ा सा भी आप अपने साथियों को अगर बताना चाहते हैं, आप इस लाइव वीडियो को उनके पास भेजिए, उनको बोलिए कि देखिए वहाँ की स्थितियाँ क्या है, आपको दिखाना चाहते हैं। यह है स्थितियाँ, हम सब किस तरीके से इस पन्नी को ओढ़ करके एक खुले मैदान में इस ठंडी में हम सब पन्नी को बिछा करके एक झुग्गी टाइप बना करके हम सब इस फर्श पे, जमीन पर पे पन्नी बिछा करके सो रहे हैं। आज एक एक दिन हम कह रहे हैं आप घर में तख्ते पर सोते रहते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारे सभी साथी आज इस जमीन में सो रहे हैं। हम सब जमीन में क्यों सो रहे हैं? क्योंकि हमें पता है कि आगे का आगे का समय सुनहरा लाने के लिए हम सबको आज जमीन पे लड़ना होगा और सरकार, प्रदेश सरकार से लड़ने के लिए हर स्तर से मजबूर करना होगा। अगर आप सब साथ नहीं देंगे तो इस लड़ाई को प्रदेश सरकार से जल्दी लड़ने में सक्षम रहेंगे। हम सब अपना पूरा सौ परसेंट दे रहे हैं, रात हो दिन हो इसी जगह हम पड़े हुए हैं। सरकार को, प्रशासन को बता रहे हैं, लेकिन हम सब क्यों कमजोर हो रहे हैं? इसका रीजन है, आज दिन भर में सौ लोग आते हैं, डेढ़ सौ लोग धरने में आते हैं। आप बताइए, अनवरत धरने में चलो ठीक है डेढ़ सौ लोग आ रहे हैं, लेकिन 21 लाख लोगों को रोजगार चाहिए। अभी अभी 10 सीट की भर्ती में वैकेंसी सरकार करे, 21 लाख लोग आवेदन करोगे। अभी आज 2100 लोग में 2100 लोग अगर धरना पे आ जाए 21 लाख में, तो ये धरना निर्णायक हो। हम कह रहे हैं प्रदेश सरकार मजबूर हो जाएगा। हम सबकी मात मुद्दा विपक्ष पार्टी हो या पक्ष, सभी उठाएंगे, सभी अपनी राजनीतिक रोटी सेकेंगे, क्योंकि ये चुनाव चल रहा है। हर नेता को कुर्सी चाहिए, हर नेता को अपना सपोर्ट चाहिए। तो इसलिए मैं निवेदन करना चाहता हूं, अगर इस लड़ाई में अगर आप सबको साथ देना है तो खुल कर दे। ये सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर ट्वीट, फेसबुक पर पोस्ट शेयर करने से कदापि नहीं होने वाला है। हम सबके बीच में क्रांति आनी चाहिए, हम भी हम सबके बीच में एक हौसला अफजाई करने वाला होना चाहिए। जब तक हर जिले से दस-दस की भीड़ अगर आ जाए तो एक बड़ी संख्या यहाँ एकत्रित हो जाए। जितने भी इलाहाबाद की कोचिंग संस्थान है, 14 तारीख को बंद करें, किसी भी कारणवश बंद करें। लखनऊ के हैं, लखनऊ वाले बंद करें, नहीं बंद करते हैं बच्चों को बोलें आप सब धरने में जाएं। अगर प्रदेश सरकार से लड़ना है तो हम सबको एकजुट होना पड़ेगा, नहीं तो कदापि सरकार नहीं सुनने वाली है। इसी तरीके से आपके साथी इसी तरह जमीन पे सोते रह जाएंगे, आखिरी में मन मायूस और रोते हुए अपने घर चले आएंगे। मैं बोल रहा हूँ आज खुले मंच से, अगर मैं 12 तारीख से पहले नहीं जा, अगर नहीं विज्ञापन जारी करवा पाता हूँ आचार संहिता से, मैं खुद ही डीएलएड से इतनी दूरी बना लूंगा कि मुझे कदापि इस, इस तरह इस क्षेत्र में नहीं आना है, जहां पर मेरे साथी हमारा सहयोग नहीं चाहते हैं, जो अपने हक अधिकार के लिए लड़ना नहीं चाहते हैं, उन विभाग उस परिवार से जुड़कर मुझे कोई फायदा नहीं है। आप निवेदन करना हूँ, करना चाहता हूँ पुनः 14 दिसंबर को इतनी बड़ी संख्या होनी चाहिए कि हम सब प्रदेश सरकार को मजबूर कर सके। क्या आप सब चाहते हैं कि आपके साथी इसी तरह निरंतर इसी यहाँ सोते रहें? इसलिए निवेदन करता हूँ, आपका एक दिन का समय मांगना चाहता हूँ और आकर के इस संख्या को गार्डन को भर करके प्रदेश सरकार तक दबाव बनाए। इसी कड़ी में राम याज्ञिक जी अपनी बातों को रखेंगे।
सभी साथियों को मेरा नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी जैसा कि देख पा रहे हैं, प्रदेश अध्यक्ष रजत जी ने आपको संपूर्ण जानकारी से अवगत कराया कि किस प्रकार की विषम परिस्थिति।